बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने chirag paswan को एक बार नहीं दस बार कॉल किया। कभी Phone नहीं उठाते, कभी उठाते तो बात नहीं करते। एक बार उनकी मां rinapaswan से nitish kumar की Phone पर बातचीत हुई थी। दरअसल इस बात का खुलासा नीतीश के बेहद करीबी नेता JDU एमएलसी खालिद अनवर ने chirag paswan को लेकर किया है। दरअसल आप अक्सर सुनते होंगे कि Ram Vilas Paswan को nitish kumar ने अपमानित किया है। ये बात खुद chirag paswan डंके की चोट पर कहते नजर आते हैं। एक बार फिर से उन्होंने कहा है कि जब Ram Vilas Paswan अस्पताल में भर्ती थे, चाहे देश के राष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री हो, सत्ता हो या विपक्ष, तमाम जो नेता हैं वो एक एक करके Phone करके हालचाल लेते थे। लेकिन तब भी बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने Ram Vilas Paswan का हालचाल नहीं लिया था कि आखिर वो कैसे हैं और किस परिस्थिति में हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के बीच और इन आरोप को सुनने और समझने के बाद JDU एमएलसी खालिद अनवर ने बड़ा खुलासा किया है और कहा है कि nitish Kumar ने एक बार नहीं दस बार कॉल किया होगा जब Ram Vilas Paswan अस्पताल में भर्ती थी, इस बात की जानकारी के लिए कि वो कैसे हैं, उनका सेहत कैसा है। लेकिन chirag paswan एक बार भी Phone रिसीव नहीं करते थे। एक बार शायद Phone रिसीव हुई तो उनकी मां rinapaswan से nitish kumar की बातचीत हुई थी। यानी कि जो चिराग कह रहे हैं कि nitish Kumar ने Phone तक नहीं किया था Ram Vilas Paswan के हालचाल को जानने समझने के लिए, बल्कि nitish Kumar की तरफ से यह कहना है, उनके पार्टी के एमएलसी जो है उनका मानना है कि एक बार नहीं बल्कि दस बार nitish Kumar ने कॉल करके Ram Vilas Paswan की सेहत की जानकारी लेने की कोशिश की, लेकिन chirag paswan अपनी राजनीति के लिए nitish Kumar का Phone तक नहीं रिसीव करते थे, वो जानकारी भी नहीं देते थे। क्योंकि nitish Kumar के विरोध की राजनीति चिराग करते हैं, ऐसे में ये बात अगर मीडिया में आ जाएगी कि nitish Kumar ने Phone किया है तो फिर अपमान वाली बात ढक जाएगी। और यही बड़ी वजह है जो चिराग इस तरीके के बयानबाजी करते हैं। chirag paswan को लेकर अक्सर कहा जाता है कि वो अपने पिता के मृत्यु उपरांत भी राजनीति करते थे अपने पिता के नाम पर। क्योंकि उस बीच उनका एक वीडियो वायरल हुआ था जब वो हंसते नजर आते थे, जब जनता के बीच जाते थे तो भावुक हो जाते थे, जब वीडियो बनाते थे तो रोने लगते थे। लेकिन वही एक वीडियो क्लिप सामने आया था जिसमें chirag paswan भावुक होने का नाटक कर रहे थे, एक्टिंग कर रहे थे, जिसको लेकर लोग सवाल पूछ रहे थे कि चिराग पर्दे के पीछे कुछ और है और पर्दे के बाहर कुछ और। पर्दे के बाहर वो दिखाना चाहते हैं कि पिता के जाने की क्षति उनके लिए कितना बड़ा है, बल्कि सच्चाई तो कुछ और ही है। तो chirag paswan को लेकर JDU एमएलसी खालिद अनवर ने बड़ा खुलासा किया है और कहा है कि जब Ram Vilas Paswan अस्पताल में भर्ती थे, जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे थे, तब भी nitish Kumar ने एक नहीं दस बार Phone करके हालचाल लेने की कोशिश की थी, लेकिन chirag paswan के Phone कॉल्स को नहीं रिसीव करते थे। हालांकि chirag paswan के इस आरोप के बाद JDU की तरफ से कोई कड़ा रुख नहीं है। nitish kumar ने भी कभी कुछ ऐसा नहीं कहा जिस वजह से कहा जाए कि उन्होंने Ram Vilas Paswan को अपमानित किया है। जबकि जब Ram Vilas Paswan का पूरा परिवार चुनाव हार चुका था तब न सिर्फ laluu Prasad Yadav के सहयोग से बल्कि JDU के सहयोग से भी वो राज्यसभा गए थे। चूँकि Ram Vilas Paswan के पास मात्र दो विधायक थे और rjd के पास बाईस, राज्यसभा जाने के लिए आंकड़ा चाहिए थर्टी एट, थर्टी नाइन। ऐसे में nitish kumar अगर अपना उम्मीदवार खड़ा कर देते तो फिर Ram Vilas Paswan के लिए राज्यसभा पहुंचना मुश्किल हो जाता। लेकिन तब nitish kumar ने Ram Vilas Paswan के खिलाफ उम्मीदवार नहीं दिया था। तो ऐसे कई मौके आए जब Ram Vilas Paswan का सम्मान करते nitish kumar देखे और आज भी कहते हैं कि वो पुराने नेता थे, उनका इस दुनिया जाना एक बड़ी क्षति है, इस बात को वो खुद भी मानते हैं। लेकिन राजनीतिक तौर पे उनके बेटे chirag paswan जो नीतीश विरोध की राजनीति करते हैं, हर मोर्चे पर वो nitish kumar से सवाल पूछते हैं, nitish kumar पर आरोप लगाते हैं, हर सवाल का जवाब nitish kumar से ही वो पूछते हैं। लेकिन आरोप के बाद JDU की तरफ से जवाब दिया गया और कहा गया है कि चिराग झूठ बोल रहे हैं, एक नहीं दस बार हालचाल लेने के लिए nitish kumar ने Phone किया था।